तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को बता दें कि आज इकतीस नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं और 60 क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं कि जो भी छात्र एवं छात्राएं इस बार पॉलिटेक्निक एवं Paramedical के एग्जाम देने वाले हैं तो आप एक एक क्वेश्चन याद कर लीजिए, जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आप सभी का एग्जाम का जो डेट है वो जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, पच्चीस सितंबर और छब्बीस सितंबर। पच्चीस सितंबर को आपका पॉलिटेक्निक का एग्जाम होने वाला है और छब्बीस सितंबर का आपका Paramedical एवं Paramedical डेंटल का एग्जाम होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखें तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो सके। तो देखिए दोस्तों, इकतीस नंबर प्रश्न बोला जा रहा है, डैश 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 को छोड़कर न्यूट्रॉन सभी तत्वों के परमाणु में पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, किसको छोड़कर न्यूट्रॉन सभी तत्वों के परमाणु में पाया जाता है? तो ये जो पाया जाता है दोस्तों, किसको छोड़कर, ये जो छोड़ने वाली है दोस्तों, ये है आपका हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को छोड़कर न्यूट्रॉन सभी तत्वों के परमाणु में पाया जाता है। तो राइट आंसर डी हो जाएंगे। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए बत्तीसवें प्रश्न बोला है, परमाणु के एक नाभिक कण जिन जिन्हें हम सब क्या कहते हैं दोस्तों, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? जी हाँ दोस्तों, जो प्रोटॉन की खोज है वो किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था? तो वैज्ञानिक का नाम है दोस्तों आपका जे जे थॉम्सन। तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। तैतीस नंबर प्रश्न बोला गया दोस्तों, धातु एम के फॉस्फेट का सूत्र एम पी ओ फोर है, इसके नाइट्रेट का सूत्र होगा। इसके नाइट्रेट का सूत्र पूछा गया है, तो क्या आ जाएगा दोस्तों, M into N O three into three. तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। देखिए आपका चौंतीस नंबर प्रश्न बोला गया है, दो परमाणुओं के बीच सहसंयोजक बंध निम्न में से किसके द्वारा बनाया बनता है? जी हाँ दोस्तों, किसके द्वारा बनता है पूछा गया है। तो किसके द्वारा बनता है दोस्तों, ये बनता है इलेक्ट्रॉन की साझेदारी द्वारा। तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। चलिए आगे देख लेते हैं। पैंतीसवें प्रश्न बोला गया, संकरण में होता है। जी हाँ दोस्तों, संकरण में होता है, क्या होता है दोस्तों, इसमें होता है आपका परमाणु कक्षकों का योग। तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। छत्तीसवें प्रश्न बोला गया दोस्तों, निम्नलिखित में से किस यौगिक की द्रवित अवस्था में हाइड्रोजन बंध नहीं बनता है? जी हाँ दोस्तों, द्रवित बोला जाए तो लिक्विड, जिसमें हाइड्रोजन बंध नहीं बनता है, किसमें नहीं बनता है दोस्तों, ये जो है दोस्तों सी सिक्स एच सिक्स में नहीं बनता है। तो राइट आंसर डी हो जाएंगे। अगर एक एक क्वेश्चन अच्छी तरह से आप याद कर लेते हैं तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इसी से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। सैंतीसवें प्रश्न, दूध है। जी हाँ दोस्तों, दूध क्या है, तो जन्म परिसिप्त वसा है। तो राइट आंसर ए हो जाएंगे। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। देखिए अड़तीसवें प्रश्न बोला गया है, हलाइड अयस्क का उदाहरण है। जी हाँ दोस्तों, हलाइड अयस्क का उदाहरण है। किसका उदाहरण है दोस्तों, ये जो है आपका क्रायोलाइट का। तो राइट आंसर डी हो जाएंगे। उनचालीसवां प्रश्न है, परमाणु संख्या पचपन वाला तत्व आवर्त सारणी के किस ब्लॉक में स्थित है? किस ब्लॉक में स्थित है दोस्तों, ये जो है एस ब्लॉक में। तो राइट आंसर ए हो जाएंगे, क्योंकि आपका इसी से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, आपको रिवाइज करते चलना है। जी हाँ दोस्तों, चालीसवें प्रश्न, परमाणु भार बढ़ने के साथ क्षार धातुओं का गलनांक क्या होता है, यानी कि गलनांक में क्या परिवर्तन होता है, घटता है, बढ़ता है, स्थिर रहता है, या फिर इसका कोई रिजल्ट नहीं आता है। तो चालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, घटता है। तो राइट आंसर बी हो जाएंगे।
देखिए इकतालीसवां प्रश्न बोला गया है, विरंजक चूर्ण का विरंजक गुण जिसके मुक्त होने के कारण होता है, जिसके मुक्त होने के कारण होता है, क्या होता है दोस्तों? ये जो होता है आपका आणविक ऑक्सीजन, तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। बयालीस नंबर प्रश्न बोला गया है, मार्श गैस में मुख्यतः होती है। जी हाँ दोस्तों, मार्श गैस में मुख्यतः क्या होती है दोस्तों? एच टू एस, तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। तैंतालीसवां प्रश्न, एल्कोहल तथा अम्ल के बीच अभिक्रिया कहलाती है। जहाँ दोस्तों एल्कोहल और अम्ल के बीच जब अभिक्रिया कहलाती है तो उसे कौन सी अभिक्रिया कहलाती है, यानी कौन सी अभिक्रिया कहते हैं? तो फोर्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा साबुनीकरण, तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। देखिए चौवालीसवां प्रश्न बोला गया है, सिरके में उपस्थित अम्ल है। जी हाँ दोस्तों, सिरके में उपस्थित अम्ल जो है C H three C double O H, तो राइट आंसर ए हो जाएंगे। अगर कंसेप्ट क्लियर करना है दोस्तों तो एक एक क्वेश्चन अच्छी तरह से याद करना होगा। देखिए दोस्तों पैंतालीसवां प्रश्न बोला गया है, पीतल निम्न की मिश्र धातु है, यानी कि किसकी मिश्र धातु है? जो पीतल जो है मिश्र धातु है, किसकी मिश्र धातु है दोस्तों? ये जो है आपका तांबा और जिंक का, तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। छियालीसवां प्रश्न है, अम्ल तथा क्षार की परस्पर अभिक्रिया को कहते हैं, परस्पर अभिक्रिया को क्या कहते हैं? उदासीनीकरण, तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। सैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक धातु है? निम्नलिखित बोला गया दोस्तों, आपको ऑप्शन से मतलब रखना है, लेकिन पूछा गया तत्व जो है एक धातु है, तो कौन है दोस्तों? फोर्टी सेवन का राइट आंसर डी हो जाएंगे, यानी कि एन ए, यानी कि सोडियम। चलिए आगे देख लेते हैं। अड़तालीसवां प्रश्न है दोस्तों, सल्फर डाइऑक्साइड क्लोरीन से अभिक्रिया करके बनाती है। जी हाँ दोस्तों, सल्फर डाइऑक्साइड जो है अभिक्रिया करती है क्लोरीन के साथ, तो क्या बनाती है? क्या बनाती है दोस्तों? S O two C L two, तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। उनचासवां प्रश्न, अमोनिया को शुष्क करने के लिए प्रयुक्त करते हैं, क्या चीज़ का उपयोग करते हैं, यानी कि प्रयुक्त यानी कि उपयोग किसका करते हैं दोस्तों? सी ए ओ, तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। पचासवां प्रश्न है दोस्तों, कॉपर पायराइट का सूत्र है। जी हाँ दोस्तों, कॉपर पायराइट का सूत्र है, हमेशा एक सूत्र पूछा जाता है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों आपका C U F E S two, तो राइट आंसर ए हो जाएंगे। इक्यावन प्रश्न बोला गया है दोस्तों, देख रहे हैं दोस्तों ये अभिक्रिया है। जी हाँ दोस्तों, F E two O three plus जो है टू ए वन से अभिक्रिया करती है, A one two O three plus two F E जो अभिक्रिया करती है, ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? जी हाँ दोस्तों, ये जो अभिक्रिया है किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये है विस्थापन अभिक्रिया, तो राइट आंसर डी हो जाएंगे। बावन प्रश्न, निम्नांकित में से प्रारूपिक तत्व है। जी हाँ दोस्तों, प्रारूपिक तत्व पूछा गया है, तो कौन सा है दोस्तों? इसमें से जो है एन ए सोडियम, तो राइट आंसर ए हो जाएंगे। तिरपन नंबर प्रश्न, आवर्त दो ए के तत्व कहलाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तिरपन का जो राइट आंसर हो जाएंगे आपका ऑप्शन नंबर सी, क्षारीय मृदा धातु कहलाते हैं, तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। चौवन प्रश्न, कार्बनिक यौगिकों का मुख्य स्रोत होता है। जी हाँ दोस्तों, कार्बनिक यौगिकों का जो मुख्य स्रोत होता है क्या होता है? तो चौवन का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए तथा बी, यानी कि दोस्तों कोलतार एवं पेट्रोलियम, तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। देखिए पचपन नंबर प्रश्न बोला गया है दोस्तों, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है। जी हाँ दोस्तों, परिवर्तन भी पूछा जाता है आपके एग्जाम में। तो पचपन का जो राइट आंसर होगा आपका दोस्तों ये हो जाएगा डी, यानी कि द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी का दहन। तो दहन मतलब होता है दोस्तों समाप्त होना। चलिए आगे देखते हैं। देखिए छप्पन नंबर प्रश्न है दोस्तों, फिटकरी का अनुसूत्र है। जी हाँ दोस्तों, फिटकरी का अनुसूत्र पूछा गया है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, K two S O four into A L two into S O four into twenty four यानी कि चौबीस एच टू ओ। तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। देखिए संतावन नंबर प्रश्न बोला गया है दोस्तों, एक बिलियन में हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता एक गुने दस के पावर माइनस बारह मोल बाई लीटर है। इस विलयन का पीएच मान होगा, इस विलयन का पीएच मान क्या हो जाएगा दोस्तों, दो। अंठावन प्रश्न है, निम्न में प्रबलतम क्षार है। जी हाँ दोस्तों, प्रबलतम जो क्षार है कौन है दोस्तों, एन ए ओ एच। तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। उनसठ नंबर प्रश्न है दोस्तों, किसी अम्ल के जलीय विलयन में होते हैं। जी हाँ दोस्तों, किसी अम्ल के जलीय विलयन में होते हैं, क्या होते हैं दोस्तों, एच थ्री ओ प्लस। तो राइट आंसर बी हो जाएंगे। साठ नंबर प्रश्न है दोस्तों, ए बी सी तथा डी विलयनों के पीएच मान क्रमशः ग्यारह, नौ पॉइंट फाइव, तीन पॉइंट फाइव तथा सिक्स पॉइंट फाइव है। इनमें से सर्वाधिक क्षारीय विलयन है। सर्वाधिक क्षारीय विलयन पूछा गया तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ए। तो राइट आंसर ए हो जाएंगे। तो दोस्तों एक इकतीस से लेकर के सिक्सटी क्वेश्चन हम इस सेट के जरिए कंप्लीट करा रखे। अगर एक ही क्वेश्चन याद करते तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Thank you दोस्तों।